स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। DRDO यानी defence research and development organisation की तरफ से S T A B and technician A की पोस्ट पे वैकेंसी आई हुई थी। टोटल 1900 से ज़्यादा पोस्ट थी एंड आप सबने इसमें फॉर्म भी फिलअप किया था। इसकी लास्ट डेट को भी दो दिन के लिए बढ़ाया गया था। एंड फॉर्म फिलअप करने के बाद ही कैंडिडेट्स के बहुत सारे सवाल आ रहे थे, सर क्या एडिट करने का ऑप्शन आएगा, क्या फॉर्म रिजेक्ट होगा, फ़ोटो की वजह से क्या फॉर्म रिजेक्ट होगा, सर्टिफिकेट मार्कशीट अगर इधर उधर हो गया तो क्या फॉर्म रिजेक्ट होगा। तो यहाँ पे रिजेक्शन लिस्ट भी अभी जारी की जा चुकी है एंड जिनका भी इस लिस्ट में नाम है उन्हें क्या करना है ये भी इस लिस्ट में पूरी तरह से इस नोटिस में बताया गया है। तो ये वीडियो प्लीज़ आप लोग लाइक कर दीजिएगा, जिससे जो लोग भी ना देख रहे हो चैनल उन तक भी ये वीडियो आपके लाइक से पहुँच पाएगी, तो उन्हें भी ये चीज़ें पता चल जाएंगी। आप अपने सभी दोस्तों के साथ सभी ग्रुप में भी शेयर कर सकते हैं कि अगर इसमें आपका नाम है तो आपको क्या करना है वो चीज़ देख लीजिए। एंड उसकी डेट भी आपको रखी गई है बीस अक्टूबर तक, ठीक है। बीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस से पहले पहले अगर आपका इस लिस्ट में नाम है तो आपको एक करेक्टिव एक्शन के लिए मेल करना पड़ सकता है। सुधार के लिए ऐसा कोई चीज़ नहीं आया हुआ है। अगर बाकी कोई चीज़ आपने गलत डाली है तो आप रिटन एग्जाम के लिए अच्छी तैयारी करिए। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में उन सब चीज़ों का आप एफिडेविट दे सकते हैं कि आपसे बाई मिस्टेक यहाँ पे गलती हो गई, बट जो ओरिजिनल हो उसे आप वहाँ पे आपको प्रोड्यूस करना पड़ेगा। तो ये List Download कर लेते हैं, इसमें बहुत सारे कैंडिडेट्स के नाम हैं, तो आप लोग ज़रूर एक बार इसको चेकआउट कर लीजिएगा। एंड चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे आपको ऐसी सारी अपडेट और नोटिफिकेशन मिलती रहे। ये यहाँ पे लिस्ट आप देख सकते हैं जो कि चौदह अक्टूबर दो हज़ार बाईस को जारी की गई है। एंड टोटल कैंडिडेट कितने रिजेक्ट हुए फॉर्म आप देख सकते हैं, तेईस सौ सत्तावन कैंडिडेट हैं यहाँ पे, ठीक है, जिनका इस रिजेक्ट लिस्ट में नाम है। एंड इसमें क्या है देखिए, if you have any relevant proof against this then you may produce it to us on or before twentieth October दो हज़ार बाईस at our email help desk at the rate ceptam ten dot com, ठीक है। अंडर सब्जेक्ट, सब्जेक्ट में आपको क्या लिखना होगा मेल के, उसमें आपको लिखना है challenge against rejection rejected application, ठीक है। एंड दूसरा, इन केस अगर रिजेक्शन आपका due to multiple application against one post code हुआ है तो एक्सेप्टेड एप्लीकेशन जो है वो इंडिकेट हुआ है रिमार्क्स में, उसे आपको चेकआउट कर लेना है। देखिए मैक्सिमम जो रिजेक्शन है वो क्या हुआ है कि मल्टीपल एप्लीकेशन जो है अप्लाई हुआ है एक ही पोस्ट के लिए, ठीक है। जबकि इसमें क्या था, अलग अलग पोस्ट कोड के लिए, अलग अलग जो पोस्ट कोड थी उसके लिए आप मल्टीपल एप्लीकेशन अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आपने मान लीजिए डिप्लोमा भी किया, आईटीआई भी, तो आप एस टी ए बी भी डाल सकते थे एंड आप टेक्नीशियन ए भी डाल सकते थे। या आईटीआई आपने दो ट्रेड में किया है तो दोनों ट्रेड में आप टेक्नीशियन ए अप्लाई कर सकते थे, अलग अलग फॉर्म, ठीक है, सेम रजिस्ट्रेशन नंबर से। बट सेम पोस्ट के लिए अगर दो फॉर्म होगा तो वो रिजेक्ट होगा। एंड आप देखेंगे टोटल ये एक सौ चार पेज का पीडीएफ DRDO ने जारी किया है। इसमें आप अपना नाम ना सर्च भी कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपका नाम है गणेश, तो पहला नेम है वही हमने डाला, तो यहाँ पे आ जाएगा डायरेक्ट। या आप एप्लीकेशन नंबर से भी सर्च कर सकते हैं।
एंड इसमें देखिए क्या लिखा, जैसे ए गणेश है, इन्होंने एप्लीकेशन नंबर ये अप्लाई किया, चार सौ चौंसठ है लास्ट में, यहाँ मल्टीपल एप्लीकेशन है, इस वजह से क्या हुआ, एक्सेप्ट हुआ इनका एक एप्लीकेशन कौन सा, जिसमें लास्ट में सात सौ तीन है, ठीक है। तो इनका ये एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गया, ये एक्सेप्टेड है। अब अगर ये चैलेंज करते हैं कि नहीं हमारा ये एक्सेप्ट होना चाहिए, कोई भी ऐसा प्रूफ इनके पास हो इसमें ये मिस्टेक थी जो भी था, या हमने अलग अलग पोस्ट के लिए किया, आप इसको देखिए तो आप इसे चैलेंज कर सकते हैं। बट अगर सेम पोस्ट के लिए है तो आप इसको चैलेंज नहीं कर सकते, ठीक है। पोस्ट कोड इनकी है एक सौ पंद्रह, ठीक। इसी तरह आप अपना चेक कर सकते हैं, पूरे एक सौ चार पेज की लिस्ट है, टोटल तेईस सौ सत्तावन इसमें कैंडिडेट हैं जिनका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है। एंड मैक्सिमम केस में आप अगर देखेंगे तो ये multiple application for same subject के ही रीजन से रिजेक्ट हुआ है। कुछ एप्लीकेशन है जो कुछ कैंडिडेट ने क्या किया था, डमी एप्लीकेशन भर दिया था, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं ये as per your application form your data photo are irrelevant. तो इन्होंने कुछ ना कुछ उसमें जो है डेटा या फ़ोटो फ़ोटो या तो अपलोड नहीं किया होगा, या फ़ोटो के जहाँ इन्होंने कुछ और अपलोड कर दिया होगा, इस वजह से जो है इनका यहाँ पे फॉर्म जो है वो रिजेक्ट हुआ है, ठीक है। आलोक कुमार, आलोक कुमार ऐसा लग रहा है जैसे बट फादर नेम चेंज हो गया, ये अल्फ़ाबेटिक क्रम में, ठीक है। पूरी लिस्ट जो है अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में दी गई है। एंड यहाँ पे जैसे आप देखिए ये अमित आरान, अमित आरान, इतने सारे अमित आरान, एंड फादर नेम में फादर फादर मदर मदर सिर्फ लिख दिया, सेम डेट ऑफ बर्थ है, सब कुछ है, तो इनका फॉर्म क्या हुआ, रिजेक्ट हो गया। इस तरह से अलग अलग यहाँ पे रीजन दिए हुए हैं एंड सभी रीजन का बस एक ही सॉल्यूशन इसमें दिया गया है कि अगर आपका ऐसा है, ये देखिए जैसे इन्होंने फॉर्म भरा कैंडिडेट में कैंडिडेट, फादर फादर मदर, इस तरह से, तो ये कुछ डमी फॉर्म है जो ऐसे पड़ जाते हैं एंड इनका फॉर्म जो है फिर रिजेक्ट किया गया, उसमें कोई रिमार्क्स भी नहीं लिखा क्योंकि ये फिर एक्सेप्टेंस के लिए उसको दे भी नहीं सकते हैं। यहाँ मैक्सिमम देखिए ऐसे बहुत सारे फॉर्म पड़े हुए हैं DRDO के, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल तेईस सौ सत्तावन एप्लीकेशन है एंड मैक्सिमम जो इसमें दिख रहे हैं नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा फॉर्म मल्टीपल एप्लीकेशन की वजह से हैं। एंड वो मल्टीपल एप्लीकेशन भी ऐसा हुआ है ना, जैसे यहाँ पे देखिए ये सेम सेम एप्लीकेशन है, देखिए एकदम सेम, बस हाँ इनका दो पोस्ट, दोनों पोस्ट के लिए इन्होंने दो दो डुप्लीकेट एप्लीकेशन अप्लाई कर दिए, या तो इन्होंने कोई मिस्टेक की होगी तो इधर उधर चेंज करके कुछ किया होगा, ठीक है, या बाई मिस्टेक हुआ है, तो ऐसे ही फॉर्म रिजेक्ट हुए हैं। एंड जिनका भी हुआ है, जो इसमें डेट दी गई है, ध्यान रखिएगा डेट बीस अक्टूबर से पहले अगर आपको लगता है कि आपका गलत फॉर्म रिजेक्ट हुआ है तो आप लोग इस मेल आईडी पे subject challenge against rejection rejected application के अंतर्गत वो एप्लीकेशन नंबर एंड सब कुछ लिख के आप उसका प्रूफ जो है अगर सेंड कर देंगे तो आपके फॉर्म को एक्सेप्ट भी किया जा सकता है। बट अगर इसके अलावा कोई रीज़न है जो यहाँ पे कंसीडर किया गया है तो ठीक है, रीज़न क्या कंसीडर हुआ है, मल्टीपल एप्लीकेशन का। बाकी आप लोग तैयारी करते रहिए, जल्दी ही DRDO जितना तेज़ी से ये सारा काम कर रहा है, देखिए लास्ट डेट ख़त्म हुई नहीं कि ये सारी चीज़ें आ गई।
Within ten to twenty days में। तो ऐसे ही जल्दी आपका एडमिट कार्ड एंड एग्जामिनेशन भी कराया जाएगा, क्योंकि वैकेंसी तीन साल बाद आई है, ऑब्वियस सी बात है मैन पावर का भी शॉर्टेज होगा। तो आप लोगों को बस अपनी तैयारी में लग जाना चाहिए, टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों आप लोग अच्छे से तैयारी करिए। एंड जल्दी चैनल पे भी हम शुरू करेंगे, थोड़ा सा इस समय एडमिशन एंड सब में व्यस्तता के कारण चैनल पे वीडियोज नहीं आ पा रही थी। Thank you very much, मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में, तब तक आप सभी लोग बने रहिएगा चैनल पे। Thank you.